Hello everyone, welcome to you all in EngLish BABA YouTube channel run by Mister Anmol sir. आज आप लोगों के लिए लेकर के मैं आया हूँ CBSE class 11 hornbill book से चैप्टर जो फिफ्थ पोएम है, जो इस बुक का जो फिफ्थ पोएम है और लास्ट पोएम है, तो ये है Father To Son, आप लोगों के बीच में लेकर के आया हूँ। शुरू करने से पहले मैं बता दूँ कि अगर आप पहली बार EngLish BABA के चैनल में आए हुए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि मैं कोई भी वीडियोस अपलोड करूँ उसके नोटिफिकेशन आपको एज सुन एज मिल सके और आप अपना सिलेबस मेंशन कर सकें। तो चलिए इस पोएम को पढ़ते हैं। इस पोएम का जो टाइटल है Father To Son, पिता से पुत्र, और ये जो पोएम के जो पोएट हैं वो हैं Elizabeth Jennings. तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस पोएम में। I don't understand this child, though we have lived together now in the same house for years, I know nothing of him, so try to build up a relationship from how he was when small, yet have I killed. इस इस फर्स्ट स्टेंजा में पोएम में पोएट ये कह रहे हैं कि मैं इस बच्चे को नहीं समझ सका, यानी कि नहीं जान सका, यानी कि I don't understand this child, मैं इस बच्चे को नहीं समझ समझता, यानी कि आज तक मैं इस बच्चे को नहीं चाहा। Though we have lived together now, हालांकि हम एक ही घर में बहुत सालों से इकट्ठे रह रहे हैं। In the same house for years I know nothing of him, यानी कि मैं इस बच्चे को नहीं जान सका और हम लोग बहुत, हालांकि हम लोग एक ही घर में बहुत सालों से इकट्ठे रह रहे हैं, तभी मैं इस बच्चे को नहीं जान सका। I know nothing of him so try to build up a relationship from how he was when a small, यानी कि मैं उस बारे में कुछ भी नहीं जानता, इसलिए वो एक छोटा था तो कैसा था, कैसा स्वभाव का था, ये जानकर एक रिश्ता बनाने की मैं कोशिश कर रहा हूँ। Had yet have I killed, क्या मैं उसे मार दिया हूँ, उसकी बचपना को छीन लिया हूँ, क्या मैं उसको नहीं जान सका तो उसको इस, इसके लिए स्ट्रेंज हो गया हूँ, अजनबी हो गया हूँ। सेकेंड स्टेंजा में पोएट ये कह रहे हैं कि यानी कि ये पोएम जो है वो कहीं ना कहीं पोएट ये बता रहे हैं कि पिता जो होते हैं, पुत्र जो होते हैं, वो पापा जी जो होते हैं वो अपने बेटे के साथ बहुत दिनों से रह रह रहे होते हैं, लेकिन अपने बेटे के बारे में पूरी तरह से वो अच्छे से जान नहीं पाते हैं कि उसकी क्या रुचि है, उसकी क्या हॉबीज़ है, उसकी क्या स्ट्रेंथ, उसकी क्या इंटरेस्टेड है, उन सब चीज़ों को फुलफिल नहीं किए तो क्या उसको मैं छोड़ चुका हूँ या उसको मैं मार दिया हूँ या वो अपने बेटे के लिए मैं एक स्ट्रेंजर्स हो गया हूँ, एक अजनबी की तरह हो, हो गया हूँ। सेकेंड स्टेंजा शुरू करते हैं। The seed I spent or sown it where the land is his and none of mine. क्या मैंने उस बीज को मार दिया है जो मैंने और इसे उस ज़मीन पे बोया है, बो दिया है। यानी कि पोएम में पोएट ये कह रहे हैं कि क्या मैं उस बच्चे को मार दिया हूँ जो मैंने कई दिन, कई वर्षों पहले मैं उसको इस धरती पर लाया था और वो अपने, वो मेरा ख़ास बेटा जो है उसको मैं धरती पर लाया था, तो क्या मैं उसको मार दिया हूँ।
We speak like strangers, there's no sign of understanding in the air. मैं सिर्फ उसकी और ज़रा सी भी नहीं हूँ, यानी कि मैं एक तरफ से उसकी अजनबियों की जैसा ट्रीट कर रहा हूँ। हम अजनबियों की तरह बातचीत करते आ रहे हैं, यानी कि वातावरण में, यानी कि हमारे बीच आपसी समझ, आपसी समझ का एक भी कोई चिन्ह नहीं है। The the child is built to my design, design yet what he loves I cannot share. यानी कि अजनबियों की तरह हम लोग बातचीत करते आ रहे हैं, हमारे बीच आपसी समझ का एक भी कोई मार्क नहीं है। यह बच्चा, this child is built to my design, यह बच्चा मेरी पसंद के अनुसार ही बना हुआ है, यानी कि बड़ा हुआ है और मैंने इसको पोसा पाला है, लेकिन आज तक इसके बारे में मैं जानने की कोशिश नहीं किया कि इसकी क्या हॉबीज़ हैं, क्या इंटरेस्टेड है, क्या एम्बिशन है, क्या बनना चाहेगा। ये what he loves I cannot share, फिर भी जिस चीज़ से वो प्यार करता है मैं उन चीज़ों को नहीं जान पाया, नहीं यानी कि कौन सी चीज़ों को वो पसंद करता है, प्यार करता है, मैं उन चीज़ों को नहीं ले पाया, नहीं उसको दिला सका और ना ही मैं जान सका। तो कैसे एक दूसरे के बीच की रिलेशनशिप को लाना चाहते हैं poet. Silence surrounds us, silence surrounds us, यानी कि हमारे चारों तरफ चुप्पी छाई हुई रहती है, शांति छाई हुई रहती है। I would have him prodigal returning to his father's house, the home he knew, rather than see he make and move his world. वो यानी कि हमारे चारों तरफ चुप्पी छाई हुई रहती है, शांति छाई हुई रहती है। उसे अपनी दुनिया बनाने व बनाने और चलाने के लिए उसकी बजाय मैं चाहता हूँ कि वो अपने पिता के घर में वापस लौट आए, यानी कि मेरे घर में वो वापस लौट आए जहाँ वो रहता था, और जो भी उसको चाहिए, उसकी जो ड्रीम जो है, उसकी जो वो, जो भी उसकी वांट जो है, उसको मैं पूरी तरह से फुलफिल करूँ। I would forgive him to shaping from sorrow a new love, यानी कि जी वो जिस वो घर जिसे वो जानता है, दुख से एक नए प्यार का निर्माण करने के लिए मैं उसको पूरी तरह से माफ़ भी कर दूंगा और एक बार वो अब मेरे घर में वापस चला आए। यानी कि पोएट ये कह रहे हैं इस स्टेंजा में कि दुखों के बाद, बहुत सारे दुख परेशानियों के बाद पिता जो पिताजी जो होते हैं वो पुत्र के साथ एक नए प्यार का रिश्ता बनाना चाहते हैं, जो कि वो अपने बेटे को बुलाने की कोशिश करते हैं। Father and son, we both must live on the same globe and the same land. और यहाँ पे इस स्टेंजा में पोएट ये कह रहा है कि वो कहता है कि हम दोनों बाप बेटे एक ही धरती और एक ही ज़मीन पर रहते हैं। We speaks, I cannot understand myself why anger grows from grief. मैं खुद नहीं समझ सकता कि दुख से गुस्सा क्यों होता है, यानी कि जब भी दुख होती है तो उसमें लोग गुस्से क्यों हो जाते हैं। Myself why anger grows from grief, we each put out an empty land, empty hand, longing Longing for something to something to forgive, यानी कि दिल में एक दूसरे को माफ़ करने की इच्छा करते हुए हम दोनों एक खाली हाथ दिखा देते हैं। यानी कि इस पोएम इस पोएम में, इस स्टेंजा में पोएट ये कह रहे हैं इस स्टेंजाज में कि पिता और पुत्र के बीच में जो दूरियाँ जो है वो चाहे उनका मन एक दूसरे को माफ़ करना चाहता हो या नहीं हो, पर वो बार बार उनके रिश्ते में खालीपन सा रह जाता है, यानी कि बॉन्डिंग फिर से उनके आपस में चली आती है। यानी कि कुछ देर पहले इंटरेक्ट नहीं होते हैं, उनके बीच इंटरेक्शन नहीं होती है, लेकिन इस स्टेंजा में पोएट ये कह रहे हैं कह रहे हैं कि पिता और पुत्र के बीच जो भी दूरियाँ हैं, जो भी दरार है, वो चाहे उनका मन एक दूसरे को माफ़ करना चाहता है या नहीं है, लेकिन वो बार बार रिश्ते में खालीपन रह जाता है, वो एक दूसरे के बिना नहीं रह सकते हैं। तो आई होप यू गाइज ये पोएम यहाँ पे क्लियर होता है, father to son. So thank you very much for watching EngLish BABA's video, and if you want to contact to EngLish BABA, you could write EngLish BABA's number 8757482913, सतासी संतावन अड़तालीस उनतीस तेरह। Thank you very much.